हेलो गाइस वेलकम टू माई चैनल आएम शेशांतिवारी इंडिस इस वाइनेदर वीडियो तो गाइस आज के वीडियो में मैं उपक्सिंग करने वाला हूँ एक पोर्टेबल वैक्यूम क्लीनर की दोस्तो आपको पता ही होगा हाली में ही मैंने अपने चैनल पे एक डिटेल बताऊंगा और अच्छे से सारी चीज़े बताऊंगा कि शॉट्स में इतना टाइम नहीं रहता कि आपको किसी प्रोडेक्ट के बारे में ज्यादा क्लियार्टी दे पाऊं तो यह जो दोस्तों प्रोडेक्ट होने वाला है यह टोटली पोटेबल है और कॉडलेस ह किया गया है तो इसकी पावर भी कार के अकॉर्डिंग ही डिजाइन की गई है तो विडियो को स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल और अउस इट दा मैंने शॉर्ट में शेयर की थी बट आज के इस लॉंग वीडियो में और भी डीटेल्स बताऊंगा इस प्रोड़क्ट के बारे में तो यह जो प्रोड़क्ट है दोस्तो यह कार क्लीनिंग के लिए बहुत ही कमाल का है तो जल्दी से इसकी अन्बॉक्सिंग स्टार्ट करते ह तो सबसे पहले आप देखोगे बॉक्स में में यूनिट के साथ बहुत सारे अटैच्विंट भी आपको मिलते हैं तो यहां पे यह यूजर मैनुल है और यह जो आपका जार है प्लास्टिक का इसमें दोस्तो सबसे पहले आप देखोगे एक फिल्टर मिलता है जिसे आपक यह एक ब्लोवर के लिए अटैच्विंट मिलता है तो यह कुछ इसमें अटैच्विंट है इसके बात करें चार्डिंग पोर्ट के बारे में तो आपको टाइप सी पोर्ट मिलता है जो बहुत ही कमाल की चीज़ है और यह हमारा मेन यूनिट यह दोस्तो पोर्टेवल वैक अटैच्विंट को लगाना है तो कुछ इस तरीके से आप इसमें नौजल को लगा सकते हो और इसी नौजल के आगे आप यह मल्टी परपस ब्रश भी लगा सकते हो जो आपकी क्लीनिंग में हेल्प करेंगे तो ओवरॉल दोस्तों यह जो एटैच्विंट से हैं यह बहुत बट यह जो पोटेवल वैक्यूम क्लीनर है यह दोस्तों बहुत ही कमाल का है और यहाँ पर आप देखोगे कुछ इस तरीके से आप मैंने इसके पीजिस छोटे कर दिये तो कुछ इस तरीके से क्लीनिंग यह करके हम लोग को दे देता है साथ इसाथ दोस्तों यह टू इन अगेन वेक्यूम क्लीनिंग कर सकते हो यह दोस्तो एक बहुत ही छोटा सा डिवाइस है जो आप कहीं पे भी केरी कर सकते हो और कुछ इतना इसमें पावर है 120 वाट्स है और आप देख सकते हो दूस्तो इस तरीकी का आपको पूरा डिजाइन मिलता है और बात करें अगर चार और अब मैं आपको कार के टुटोरियल दिखा देता हूं यहां पे आप देख सकते हो कार की जो डिस्ट है वो कुछ इस तरीके से क्लीन करता है दोस्ते बहुत ज्यादा पावरफुल तो नहीं है क्योंकि यह कॉडलेस है कॉड़ेड होता तब इसकी पावर अलग होती बट अ जर्ट आपको मिलेगा इसकी जो परफॉर्मेंस है वो आपको इतनी डीसेंट परफॉर्मेंस मिल जाएगी जैसा कि आप यहां देख सकते हो तो अभी आपने इसकी साउंड भी सुननी कि यूज करते टाइम में कितनी साउंड क्रियेट करता है और यहां पे आप कुछ फुटेज भी देख सकते हो तो अब बात करते हैं फाइनल कंक्लूजन की तो दोस्तो यह जो प्रोडेक्ट है इससे आप ज़्यादा एक्सेप्टेशन मत रखना बट 500 रुपीस के अकॉर्डिंग और यह कॉर्डलेस है उस अकॉर्डिंग मुझे प्रोडेक्ट बहुत ही डिसेंट लगा और थोड़ी